दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने Facebook से email id को डिलीट करना चाहते हैं, email id को आप हटाना चाहते हैं, तो आप कैसे हटा सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपको यही सिखाएंगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको यही बताएंगे कि आखिरकार email id को हम कैसे हटा सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, Facebook ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, आप नीचे की तरफ आएंगे, मिल जाएगा सेटिंग्स, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस सेटिंग पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज यहाँ पर आ जाएगा, मिल जाएगा आपको कॉन्टैक्ट इन्फो, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, आपके सामने इस तरह का पेज यहाँ पर आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपना फोन नंबर ऐड करके रखा है और मैंने अपना यहाँ पर दो email id को ऐड करके रखा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप जिस email id को डिलीट करना चाहते हैं आप उस पर क्लिक कर देंगे। अगर आपने एक email id को ऐड करके रखा है तो सबसे पहले आपको दू, एक दूसरा email id यहाँ पर ऐड करना होगा, तभी आप अपने email id को डिलीट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका एक email id रजिस्टर होना चाहिए। जब अपने अकाउंट को आप लॉगिन करेंगे तो आपके email id पर ही एक आपको कोड रिसीव होता है पासवर्ड रीसेट करने का, लॉगिन करने का। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले एक दूसरा email id ऐड करना होगा। ऐड करने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा ऐड ईमेल एड्रेस, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आपको अपना वो email id डाल देना है और उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा ऐड ईमेल एड्रेस, यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे, आपका email id यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा पेंडिंग का ऑप्शन। तो आपको करना क्या है, अपने उसी email id पर क्लिक करना है जिस email id को आपने ऐड किया हुआ है। तो जैसे आप उस पर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा कन्फर्म करने का ऑप्शन, जहां पर आप देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर कन्फर्म ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप कन्फर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा आपको योर, यहाँ पर मिलेगा कन्फर्म योर email id, यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपके email id पर कोड आएगा, वो कोड आप यहाँ पर डाल देंगे। जैसे आप कोड डाल देंगे कंफर्म कर देंगे। जैसे आप कंफर्म कर देंगे तो आपका email id कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपका प्राइमरी शो हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से अपना email id ऐड करेंगे और उसे आप प्राइमरी कर देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा email id प्राइमरी है। उसके बाद बैक आना है। बैक आने के बाद आप अपने email id को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर उसी email id पर क्लिक करना है जिस email id पर आप डिलीट करना चाहते हैं। उसके बाद मिल जाएगा रिमूव, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप रिमूव पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आर यू श्योर, यानी कि आप पूरी तरीके से कंफर्म है कि आप इस email id को हटाना चाहते हैं, तो आप रिमूव ईमेल पर क्लिक करेंगे। जैसे आप रिमूव ईमेल पर क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना है और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो email id था वो यहाँ से हट चुका है और आपका एक email id यहाँ पर बचा रहेगा जो आप ऐड करेंगे। तो ऐसे आप आसानी से अपने Facebook में अपना email id आप हटा सकते हैं, उसे आप डिलीट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।